हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग इस वीडियो में MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN के ऊपर बात करने जा रहे हैं और हमने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया था। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN, जितने भी कैंडलस्टिक पैटर्न थे सबको यहाँ पे हमने आपको इंट्रोड्यूस किया था। अब हम इस वीडियो में क्या करें, जितने भी कैंडलस्टिक पैटर्न को मैंने इंट्रोड्यूस किया था सारे कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर यहाँ पे हम डिटेल से बात करने जा रहे हैं। इसलिए इस सीरीज का हमारा पहला वीडियो है, ये हमारा पार्ट वन है। तो लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप उसको आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में जो हम बात करने जा रहे हैं एक ज़बरदस्त MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस वीडियो में हम कौन से MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN के पार्ट वन में जो हम पैटर्न के बारे में डिटेल से डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है PIERCING PATTERN। और यहाँ पे हम चार्ट पे भी चलेंगे और चार्ट पे भी हम समझेंगे कि इस पैटर्न को हम रियल चार्ट पे कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं और चार्ट पे भी हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। और चार्ट पे मैं आपको मल्टीपल एग्जाम्पल बताऊंगा ताकि आपको इसको डिफरेंट तरीके से समझने में आसानी हो, क्योंकि same type of pattern exactly same pattern आपको कहीं भी रिपीट होता हुआ नहीं दिखेगा, थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस होता है। इसलिए अगर आप अलग-अलग एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। तो चलिए सबसे पहले PIERCING PATTERN को थोड़ा बहुत यहाँ पे हम ओवरव्यू ले लेते हैं, इसको समझ लेते हैं। तो ये पैटर्न का फॉर्मेशन कब होता है? मार्केट आपका ऊपर से नीचे आ रहा, यानी जब मार्केट आपका डाउन ट्रेंड में रहता है, उसके बाद यहाँ पे आपका एक जबरदस्त बुलिश यानी ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होता है। देख सकते हैं यहाँ पे आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा, उसके बाद आपका एक जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। अब ये ग्रीन कैंडल जो क्लोज कहाँ पे देगा, इस रेड कैंडल का जो बॉडी होगा, जो हाफ बॉडी होगा यानी 50% पार्ट होगा, उसके ऊपर इसका क्लोजिंग देना चाहिए। अगर इसके 50% के नीचे क्लोजिंग दिया तो फिर ये आपका PIERCING PATTERN नहीं बनेगा। पहला क्राइटेरिया है कि प्राइस आपका डाउन ट्रेंड में होना चाहिए और उसके बाद उसी डाउन ट्रेंड के बाद एक जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन होना चाहिए। और वो ग्रीन कैंडल क्लोज कहाँ पे देगा, रेड कैंडल का जो भी बॉडी का 50% पार्ट होगा उससे ऊपर क्लोजिंग देना चाहिए। तो उसके बाद ये क्या बनेगा, ये आपका एक PIERCING PATTERN बन गया। अब ये हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, ये हमें अर्ली अपसाइड मूव को आइडेंटिफाई करने में हेल्प कर रहा है। यानी इसके जरिए जो अपसाइड मोमेंटम आने वाला, जो बुलिश मोमेंटम आने वाला, उसको हम काफी पहले प्रेडिक्ट कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसे, इसके कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश कीजिए। बस इसमें दो ही चीज आइडेंटिफाई करना है। यहाँ पे क्या हो रहा है, जो मार्केट है वो आपका किसके कंट्रोल में? यहाँ पे सेलर्स के कंट्रोल में लगातार मार्केट नीचे जा रहा है। अब यहाँ पे क्या हुआ, दोनों कैंडल लगभग आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया, बॉटम में ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपके बायर्स एंट्री करना स्टार्ट किए और सेलर्स को पीछे धकेलते हुए ऑल द वे प्राइस इसके 50% के ऊपर निकल गए हैं। डैट मीन्स टू यहाँ पे जो सेलर्स का दबदबा था वो सेलर्स यहाँ पे कमजोर हुए हैं और at the same time buyers ने यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन किया, बायर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा मजबूत हुए हैं। अब कंट्रोल किसके पास आ गया, बायर्स ने स्ट्रेंथ गेन किया तो यहाँ पे बायर्स ने मार्केट को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है। अब यहाँ पे हम कैसे पता करेंगे ये जो कंट्रोल बायर्स ने गेन किया है आगे भी कंट्रोल बायर्स के पास ही रहेगा। उसके लिए क्या करते हैं, इस कैंडल का जो हाईएस्ट पॉइंट है यानी ग्रीन कैंडल का जो टॉप मोस्ट पॉइंट है, इसको प्राइस अगर ब्रेक करके ऊपर निकला तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे, क्योंकि मार्केट जो है वो बायर्स के कब्जे में है। अगर यहाँ पे आपको ये कॉन्सेप्ट समझने में दिक्कत हो रहा, मैं आपको कैंडल ब्लेंडिंग के जरिए भी इसको समझाने की कोशिश करता हूँ, वहाँ पे आप और आसानी से समझ जाएंगे। अगर आपने कैंडल ब्लेंडिंग टेक्निक के बारे में नहीं जानते हैं तो उसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी वो वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, दो या दो से ज़्यादा कैंडल को ब्लेंड करके एक कैंडल बनाते हैं और उसके जरिए हम पूरे मूव को समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे ये दो कैंडल है, दोनों को हम एक साथ ज्वाइन करके एक कैंडल फॉर्म करेंगे। तो पहला कैंडल का ओपनिंग पॉइंट लेते हैं, पहला कैंडल आपका ओपन हुआ है इस प्राइस पे। दूसरा कैंडल का क्लोजिंग पॉइंट लेते हैं, क्लोज हुआ आपका यहाँ पे। तो ये कैंडल का बॉडी बनेगा और बॉडी आपका रेड ही होगा। ऊपर में आपको ये टेल रहेगा और नीचे में जो टेल रहेगा लॉन्ग टेल रहेगा, यानी long tail at the bottom. कई बार मैंने बताया long tail at the bottom that means to market किसके कब्जे में, मार्केट यहाँ पे आपका बायर्स के कब्जे में है। और ये कैंडल देख के लग रहा है कि आपका जबरदस्त बुलिश कैंडल है, कलर रेड जरूर है, लेकिन यहाँ पे पूरा का पूरा बायर्स का दबदबा है। और इसके बाद जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो आगे भी बायर्स का दबदबा रहने वाला है और यही हमारा क्या बन जाएगा, ये जो इसका बॉडी का जो लोएस्ट पॉइंट होगा जहाँ पे क्लोजिंग होगा वो हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट हमारा बन जाएगा। तो इस तरीके से आप PIERCING PATTERN को चार्ट पे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कैंडल ब्लेंडिंग के जरिए, यानी तो सिंपल सा जो कॉन्सेप्ट है पावर का ट्रांसफर सेलर से जो बायर्स के पास जा रहा उसके जरिए भी आप इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसी पैटर्न को हम चार्ट पे समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका हीरो मोटो को आपका डेली चार्ट है और मैंने आपको ऑलरेडी इंट्रोड्यूस कर दिया था लास्ट वीडियो में, जहां पे हमने MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN में डिफरेंट पैटर्न को इंट्रोड्यूस किया था कि इन सब में हमें क्या चाहिए था, कैंडल हमें मैच्योर चाहिए था, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, डेली चार्ट को लेना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। आप चाहो तो आवरली चार्ट पे भी जा सकते हो, लेकिन एक्यूरेसी कम होगा, आवरली चार्ट से नीचे तो गलती से भी नहीं जाना है। इसलिए जो स्टैंडर्ड माना जाता है डेली चार्ट, जहाँ पे सबसे ज़्यादा मैच्योर कैंडल हमें दिखता है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या फाइंड करना, सबसे पहले देखना है एक डाउन ट्रेंड।
और डाउन ट्रेंड के बाद हमें क्या फाइंड करना है कि डाउन ट्रेंड में रेड कैंडल के साथ ही हमें ग्रीन कैंडल चाहिए, जिसका बॉडी साइज जो रेड कैंडल है उसके हाफ से ऊपर होना चाहिए। तो ये रेड कैंडल का हाफ है और ये जो क्लोज दिया है रेड कैंडल से ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो जो भी सारे क्राइटेरिया है सबको ये फुलफिल कर रहा है। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, सेलर्स यहाँ पे मार्केट को कंट्रोल किए हुए, मार्केट किसके कंट्रोल में अभी सेलर्स के कंट्रोल में मार्केट है और लगातार प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो सेलर्स है वो बायर्स के इलाके में आ गया। अब बायर्स ने यहाँ पे दम दिखाना स्टार्ट किया और सेलर्स को धकेल करके काफी पीछे ले गया और इसके हाफ से ऊपर निकल गया। मतलब यहाँ पे बायर्स ने स्ट्रेंथ दिखाया और बायर्स ने यहाँ पे मार्केट को अपने कब्जे में ले लिया, यानी बायर्स ने मार्केट को कंट्रोल कर लिया। मतलब यहाँ पे पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स। और यहाँ पे क्या हुआ है, सेलर्स थोड़े से कमजोर हुए हैं और बायर्स यहाँ पे क्या किया, स्ट्रेंथ गेन किया है। तो यहाँ पे मार्केट में जो भी मजबूत रहते हैं, दो ही लोग रहते हैं, सेलर्स या फिर बायर्स, और दोनों में से आपको एक को ही पिक करना रहता। तो आपको देखना है कि जो मजबूत है, जिसका स्ट्रेंथ ज़्यादा है, उसके साथ अगर आप जाएंगे तो आपको प्रॉफिट बना के देगा, और अगर आप जो कमज़ोर है उसका साथ देते हैं तो ये आपको लॉस करके दे सकता है। इसलिए हमेशा कैंडल के स्ट्रेंथ को पकड़िए, मार्केट में अभी किसका दबदबा है वो फाइंड कीजिए, उसके बाद उसके साथ जाइए तो प्रॉफिट बनाना आसान हो जाएगा। और यहाँ पे हम एक और टेक्निक बताया था कैंडल ब्लेंडिंग, उसको भी यूज करते हैं। तो पहला कैंडल का ओपनिंग पॉइंट ये इस लेवल पे ओपन हुआ था, दूसरा क्लोजिंग ये इस लेवल पे क्लोजिंग दिया, ये कैंडल कलर आपका रेड होगा और ऊपर में तो टेल है ही नहीं, नीचे में हमें लॉन्ग टेल देखने को मिलेगा, मतलब ये आपका। तो यहाँ पे ये हमें पॉजिटिव कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन देखने को मिला है। कैंडल कलर आपका रेड जरूर होगा, लेकिन पूरा का पूरा क्या दिखा रहा है कि बायर्स यहाँ पे मार्केट को कंट्रोल किए हुए हैं। और ये कैंडलस्टिक देख के लग रहा होगा कि थोड़ा बहुत हैमर जैसा भी है, तो इसके बेसिस पे भी आप बाय पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और जैसे इसका जो क्लोजिंग से ऊपर प्राइस गया वो हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। तो यहाँ पे इसके अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं इस लेवल पे एंट्री ले रहे हैं, लगभग आपका 2250 करीब यहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं। और उसके बाद फर्स्ट टारगेट प्राइस जो हमारा होगा लगभग आपका इस लेवल के आसपास हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा बहुत मार्केट रुका, यानी 2400 के आसपास फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा। और सेकेंड टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो लगभग आपका 2600 करीब सेकेंड टारगेट प्राइस होगा। थर्ड थर्ड टारगेट प्राइस लगभग आपका 2800 होगा। आगे हम आपको इंक्रीज एक्सटेंड करके दिखाएंगे तो थर्ड टारगेट प्राइस भी इसने हिट किया है। तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट टारगेट प्राइस ले तो लगभग आपका 150 पॉइंट्स का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा। 150 पॉइंट्स लगभग यहाँ पे आपका सेवन टू एट परसेंट के करीब यहाँ पे प्रॉफिट हमें आसानी से मिलता हुआ दिख गया। सेकेंड टारगेट प्राइस अगर आप लोगे तो 10% से ज़्यादा का प्रॉफिट यहाँ पे मिलता हुआ दिखेगा। थर्ड टारगेट लोगे तो लगभग आपका 15% करीब प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखेगा। तो ये जो आपका candlestick pattern है, money making candlestick pattern है, इसके बेसिस पे अगर आप पोजीशंस लेते हैं तो आपको फाइव परसेंट मिनिमम और फिफ्टीन परसेंट मैक्सिमम इसके करीब आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिख सकता है, वो भी कुछ दिनों में ही। अगर हम पाँच से सात परसेंट की बात करें तो लगभग आपका one two three four five six seven eight, लगभग आपका एट ट्रेडिंग सेशंस में सात परसेंट से आठ परसेंट का रिटर्न मिल गया, यानी डेली लगभग आपका एक परसेंट तक का रिटर्न दिया। किसके बेसिस पे? Piercing candlestick बेसिस पे। तो Piercing candlestick pattern आपका MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN हुआ कि नहीं हुआ? हुआ। आपको ये ज़बरदस्त पैसा बना के दे रहा। और अगर हम आगे इसको और एक्सटेंड करें तो यहाँ पे देख सकते हैं इसने 2800 के लेवल को भी टच किया, जो कि हमारा क्या था, थर्ड टारगेट प्राइस था 2800 का, इसको भी इसने हिट किया है। और यहाँ पे आपका एसएल भी हिट नहीं हुआ है। आपको थोड़ा सा यहाँ पे डाउट लग रहा हो कि इसने यहाँ पे एसएल हिट कर दिया, मैं आपको लेवल से दिखा देता हूँ। इसका लेवल है लोएस्ट पॉइंट 2146 के करीब, और इसका लोएस्ट पॉइंट देखें तो 2154 है, 10 पॉइंट ऊपर है। इसके अगर हम लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो यहाँ से 2155 पॉइंट ऊपर है, यानी 5-10 पॉइंट से मेरा एसएल बच गया, एसएल यहाँ पे हिट नहीं हुआ। और बहुत कम बार यहाँ पे आपका एसएल हिट होगा, प्रॉफिट आपको मैक्सिमम टाइम मिलता हुआ दिख जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, अब यहाँ पे देख लीजिए दूसरा एग्जाम्पल जो हमारा है विप्रो का, यहाँ पे भी हम डेली चार्ट ले रहे हैं, तो जो भी एग्जाम्पल लेंगे वहाँ पे हम डेली चार्ट ही प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं डाउन टू एंड छोटा ही है लेकिन डाउन टू एंड है। उसके बाद क्या हुआ आपका यहाँ पे वही ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, जिसका बॉडी साइज इसके बॉडी के 50% से काफ़ी ऊपर है, लगभग आपका 90% कवर कर लिया। तो कोई बात नहीं, जितना ज़्यादा कवर करेगा उतना ज़्यादा बुलिश हिंट हमें मिलता हुआ दिखेगा। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, कैंडल ब्लेंड करके देख लेते हैं। पहला कैंडल ओपन हुआ यहाँ पे, दूसरा कैंडल क्लोजिंग दिया यहाँ पे। बॉडी साइज काफ़ी छोटा होगा, ऊपर में छोटा सा टेल, नीचे में long tail at the bottom. ये आपका क्या बना रहा, ये भी आपका हैमर टाइप बना रहा है, यानी जो भी हो बुलिश कैंडलस्टिक बना रहा है। कैंडलस्टिक के नाम पे हम छोड़ देते हैं क्योंकि नेम से आपको प्रॉफिट नहीं बनेगा। आप अगर कैरेक्टरिस्टिक्स याद करोगे वही प्रॉफिट बना के देगा। बुलिश कैंडल है तो मैंने क्या बताया था, इसमें क्लोजिंग के जैसे ही ऊपर निकलेगा हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। तो एंट्री मार्केट आपका गैप अप ही ओपन हुआ, तो एंट्री जो मेरा बनेगा लगभग आपका 430 के आसपास यहाँ पे एंट्री बनेगा। और टारगेट प्राइस की बात करें तो पहला टारगेट प्राइस आपका ये होगा 460 करीब, दूसरा टारगेट प्राइस आप इस लेवल के आसपास रख सकते हैं जो कि आपका होगा 520 करीब, उससे चाहे तो 500 भी साइकोलॉजिकल लेवल है तो ये भी रख सकते हैं। ये आपका सेकेंड टारगेट हो जाएगा और ये आपका थर्ड टारगेट हो जाएगा। तो पहले टारगेट प्राइस की अगर बात करें तो लगभग आपका यही 30 पॉइंट का प्रॉफिट दे दिया। 30 पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे भी लगभग आपको सेवन टू एट परसेंट का प्रॉफिट फर्स्ट टारगेट प्राइस में ही मिल गया। तो आप चाहो तो पहला टारगेट प्राइस पे ही प्रॉफिट बुक कर सकते हो। और फर्स्ट टारगेट प्राइस कहाँ मिला, नेक्स्ट डे ही आपको पहला टारगेट प्राइस इसने दे दिया, यानी नेक्स्ट डे एंट्री करते ही यहाँ पे आपको प्रॉफिट मिल गया, क्लोजिंग टाइम ही प्रॉफिट मिल गया। अगर आप यहाँ पे एक हफ्ते तक होल्ड करोगे तो आपको यहाँ पे 10 से 12 परसेंट का प्रॉफिट इसने आसानी से दे दिया। तो यहाँ पे बहुत जल्दी प्रॉफिट मिलता है और लॉन्ग प्रॉफिट मिलता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहो तो सिंपल सा कैंडल ब्लेंडिंग टेक्निक को भी यूज कर सकते हो, नहीं तो PIERCING PATTERN का जो कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पे सेलर्स के पास मार्केट था, थोड़े टाइम के लिए था, लेकिन सेलर्स कब्जा किए हुए था। उसके बाद बायर्स आया है और बायर्स ने क्या किया है, मार्केट को अपने कंट्रोल में ले लिया। मतलब यहाँ पे पावर का ट्रांसफर हो रहा फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स, और बायर्स के पास मार्केट आया तो आपको बाई साइड की तरफ जाना, कब जाना वो आइडिया मिल गया। एसएल की बात करें तो इन दोनों में से जो भी कैंडल का लोएस्ट पॉइंट है उसको आप यहाँ पे एसएल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रीवियस एग्जांपल में भी जो कैंडल का लोएस्ट पॉइंट है यही आपका एक प्रॉपर एसएल होगा। उसके बाद यहाँ पे हम अगला एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। ये आपका अल्ट्राटेक सीमेंट के डेली चार्ट में यहाँ पे भी आप देख सकते हैं मार्च के मंथ में यहाँ पे भी PIERCING CANDLESTICK PATTERN का फॉर्मेशन हुआ, जो कि आपका एक ज़बरदस्त MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN है। और यहाँ पे हम फर्स्ट वीडियो में इसी पैटर्न के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं लॉन्ग आपका डाउन ट्रेंड है, उसके बाद गिरावट दिखाया। उससे पहले भी देख लीजिए यहाँ पे भी ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, लेकिन अगर हम इसके बॉडी के बात करें तो इसका बॉडी का हाफ यहाँ पे हो रहा है, इसके बॉडी को हाफ को क्रॉस नहीं किया है। तो ये आपका PIERCING PATTERN, ये दोनों बन के, ये दोनों कैंडलस्टिक एक साथ PIERCING PATTERN नहीं बना रहा, तो इसको यहाँ पे हम इग्नोर कर देंगे। PIERCING PATTERN बना रहा ये दोनों कैंडलस्टिक, देख सकते हैं इसका हाफ लगभग आपका इसके करीब होगा और इसके हाफ को ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो that means ये PIERCING PATTERN का फॉर्मेशन किया। और यहाँ पे रियल मायने में क्या हुआ, पावर का शिफ्ट हुआ, पावर का ट्रांसफर हुआ फ्रॉम सेलर्स टू बायर्स, और रियल मायने में बायर्स यहाँ पे मार्केट को कंट्रोल लिया। यहाँ पे अभी भी बायर्स एक्टिव जरूर हुए हैं, लेकिन मार्केट अभी भी सेलर्स के कंट्रोल में ही था। और उसके बाद देख सकते हैं वापस से आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया था, जो कि दिखा दिया था, अभी भी मार्केट सेलर्स के कंट्रोल में है। तो कभी-कभी आपका इस तरह का ट्रैप बिछाया जाएगा, तो आपको जो क्राइटेरिया बताया उसको फुलफिल होने दीजिए, तभी आपको एंट्री लेना, जल्दबाजी नहीं करना। उसके बाद जैसे इसको हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। एंट्री जो होगा लगभग आपका 5900 करीब यहाँ पे एंट्री होगा। और फर्स्ट टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये लेवल हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बन जाएगा, जो कि काफ़ी लंबा है। यहाँ पे आपका 6600 करीब हमारा पहला टारगेट बन जाएगा और लगभग आपका 700 पॉइंट के करीब पहला टारगेट बन जाएगा। तो ये आपका 12% के करीब आपका पहला टारगेट प्राइस ही बनता हुआ दिख गया। तो यहीं पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है। उसके बाद दूसरे टारगेट प्राइस के लिए नहीं जाना, क्योंकि पहला टारगेट प्राइस ही आपको 10% से ज़्यादा का प्रॉफिट दे दिया। तो आप चाहो तो 5 से 7% के ऊपर ही प्रॉफिट मिले तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए उसको और एक्सटेंड कर सकते हो, नहीं तो वहीं पे प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो, ये आपके ऊपर है। एसएल की बात करें तो इस कैंडल का लोएस्ट पॉइंट है, ये हमारा एसएल के रूप में यहाँ पे काम करता हुआ दिखेगा। उसके बाद लास्ट एग्जांपल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है आपका यूपीएल के डेली चार्ट में।
यहाँ पे भी देख सकते हैं ज़बरदस्त डाउन ट्रेंड के बाद क्या हुआ, PIERCING PATTERN का फॉर्मेशन हुआ है। तो सारे पैटर्न में आपको देखना है कि अलग-अलग सब कुछ देखने को मिल रहा है, सारा पैटर्न आपको एक जैसा नहीं मिलेगा। मैं आपको वापस से सारा पैटर्न दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ और आपको देखने को मिल रहा है, कैरेक्टरिस्टिक सब में सेम रहेगा। यहाँ पे कुछ और देखने को मिल रहा है, यहाँ पे आपको कुछ और टाइप का कैंडलस्टिक देखने को मिल रहा है और फर्स्ट वाले में कुछ और टाइप का कैंडलस्टिक देखने को मिल रहा है। तो इसलिए मैं अलग-अलग एग्जाम्पल बता रहा हूँ, थोड़ा टाइम जरूर लग रहा है, लेकिन यहाँ पे आप अलग-अलग candlestick PATTERN को देख रहे हैं जो कि आपको पैसा बना के दे सकता है, यानी piercing money making candlestick pattern को आप देख रहे हैं। तो लास्ट पैटर्न के ऊपर हम बात करते हैं और यहाँ पे भी क्या करेंगे, ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। इसको जैसे ब्रेक करके ऊपर निकला है, यानी लगभग मेरा होगा 630 करीब, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। और पहला टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस बनेगा बेस्ड ऑन लेवल्स 720, उसके नीचे 700 एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो यहाँ पे भी हम अपना फर्स्ट टारगेट प्राइस हम यहीं पे रखेंगे। सेकंड टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा। थर्ड टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो ये लेवल बन जाएगा लगभग आपका 750 के करीब, जो कि अभी ओपन ही है। और 630 पे अगर हम बाई किए हैं तो ये हाई टच किया है कितने का, वो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। हाई टच किया 695 का, लगभग इसने 700 के लेवल को हिट कर ही दिया है। और यहाँ से अगर हम बात करें तो 695 भी लगभग आपका कितना पॉइंट का प्रॉफिट होगा, 60 पॉइंट का प्रॉफिट हो गया, यानी लगभग आपका 8% करीब प्रॉफिट इसने आसानी से दे दिया। आप चाहो तो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हो, अभी भी लगभग आपका 7% करीब प्रॉफिट मिल रहा है, यहीं पे निकल सकते हो, नहीं तो आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के जरिए 700, 720 और 750 के टारगेट प्राइस के लिए भी वेट कर सकते हैं। ये कॉल अभी तक ओपन है और चाहो तो प्रॉफिट बुक करके भी यहाँ पे निकाला, निकला जा सकता है। तो जैसी आपकी मर्जी है, प्रॉफिट बुकिंग आपके हाथ में, बाकी स्टॉप लॉस, एंट्री पॉइंट सब कुछ पहले से वेल डिफाइन है। ये काफ़ी सिंपल तरीका है। वीडियो का लेंथ ज़्यादा हुआ क्योंकि यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जांपल के थ्रू आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करें ताकि बिगिनर्स को भी आसानी से समझ में आ जाए। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम आगे और भी MONEY MAKING CANDLESTICK PATTERN के ऊपर बात करें तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप उस वीडियो को मिस ना करें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।